तो कभी-कभी आपने बैंक एकाउंट नमबर या आधार नमबर में ऐसे 20 यह कुछ नमबर हाइट देखे होंगे यानि कि उन नमबर की जगे आपको एस्ट्रिक का साइन दिखाई पड़ेगा या हैश का साइन दिखाई पड़ेगा तो इसको अगर हमें एकसल में करना हो तो हम कैसे करेंगे तो यहाँ पर आपको एक मैंने एक्जैंपल करके दिखाया हुआ है अब इसी को मैं यहाँ पर दोबारा रिपीट करता हूँ तो माल लीजे कि इस सेल में हमें करना है तो हमने इस सेल को सेलेट कर लिया अब उसके बाद हम यहां सबसे पहले left का formula लगाएंगे तो हमने equal to type किया, उसके बाद left का formula आगया, इस पर double click कर यह formula open हो जाएगा अब सबसे पहले हमें वो number select करना है जिसके बीच के number हम इस तरीके से height रखना चाहते हैं तो हमने यह number यहां पर select कर लिया, उसके बाद हमने comma type किया, अब यहां पर हमें यह decide करना है यह देखे, हमने asterisk यहां पर four times, आपको यह भी decide करना पड़ेगा कि वो symbol कितनी बार दिखाई पड़े, तो हम चाहते हैं कि four times जो है asterisk दिखाई पड़े, उसके बाद double quotes यहां पर बंद कर दीजे, उसके बाद दुबारा से end button यहां पर, sorry, end यहां पर type कर दीजे, अब यहा हमें दुबारा से वही account number select करना है, तो माल लिजे कि यह account number हमने यहां दुबारा से select कर लिया, comma type किया, अब हम यह चाहते है कि right से भी तीन ही number appear हो, तो हमने यहां पर फिर से team type कर दिया, bracket यहां हमने किया close, जैसी हम इंटर button प्रेस करेंगे, तो यह देखिए, आ गया यहां पर account number आपका hide होके,